वीडियो आज के वीडियो में special announcement क्या है मैं बस आप लोगों को update करना चाहता हूं बहुत सारी important चीजों के उपर ठीक है बहुत सारे students उनको पता ही ने कि कितना chapters खतम हो चुका है अपन लोग ने सारे खतम करके test भी ले चुके हैं बहुत सारे chapters का तो अभी तक कितने कितने chapters हम लोग ने खतम कर रखे है वो एक बार हम लोग देख लेंगे यहां पर ठीक है कौन से-कौन से chapters हमने खतम किया है कौन से-कौन से बाकी है और कौन से-कौन से next आने वाले है ओके within few days तो let's start with it अपना हाँ जी तो अपना CACAT का सब्जेक्ट से बिजनेस कॉम्यूनिकेशन ओके लेगिल अपनी लॉजिकल रीजिनिंग एकौनॉमिक्स और बिजिस इन्वारमन करेंट अफेर्स इन में से हम अगर एकौनॉमिक्स का देखे ओके एकौनॉमिक्स का अगर हम लोग देखे तो बेस पूरा चैप्टर हमने खटम किया अगरा चैप्टर कुछ भी इधर उदर बचा नहीं है कि इंडियन यूनियन बजट्ट हुए इंडियन financial मार्केट कर चुका इंद्ये औरिग खतम हो चुका है इंडियन में आटा यह कोल कर बैठते तो लगता है कि सर यह हमसे ना हो पाएगा इसलिए मैंने छोटे-छोटे मतलब पार्ट में टिवाइड कर करके करके जितना मेरे से हो पाए जितना मैं इसको इलाबरेट कर पाऊं डिवाइड कर पाऊं लगभग 4 से लेके 5 कभी कभार 6 कभी कभार 3 ऐसे करकी करके chapters जो है ना parts में खतम कर चुका हूं मैं ओके तो आपको क्या करना है जा कि देखना यह सारी चीज बिजनस इन्वाइरमेंट में अगर मेरे को याद है तो entrepreneurship scenario खतम हो चुका है अभी सिर्फ दो चाप्टर बाकी है वो है chapter 7 and chapter 8 वो भी जल्द आने वाला है बहुत जल्द आने वाला है अभी इदर से देख लेते हम लोग बिजनस कॉम्मिनिकेशन के बारे में बिजनस कॉम्मिनिकेशन में क्या है कि देखो जो मैं टिक करने जा रहा हूं अभी यह अच्छे से देखना एक बार यह English grammar, enriching vocabulary, comprehension, passage writing and art and summarizing all this and listening skills यह जो है ना यह मतलब छोटे जब आप नन्ने मुन्ने बच्चे थे ना तब से आप करते आ रहे हैं तो अभी जो आप सीखने वाले हो ना उससे जाधा important क्या पता है आपका जो basic knowledge English का वो कितना strong है अभी कुछ घंटा सीखने नहीं वाले आप इन में से अगर honestly बताओ मैं तो कुछ घंटा सीखने नहीं वाले आप क्योंकि यह जो सारी चीजे है ना यह पहले से आप सीख के आ रहे हो आपको पता है यह सार चीज कुछ नया नहीं है कि में को यार यह जानने को मिलेगा ऐसा कुछ नया नहीं है इन में ओके basic English language English को कैसे यूज करना चाहिए passage writing, art, summarizing, summary writing, comprehension, vocabulary कितना अच्छा है आपका, तो grammars कैसा है आपका, okay and grammar कैसे use करते हम लोग, okay all this, तो बहुत easy है, उसके उपर मैं एक चीज आपको बतातो, सबसे पहले, मैंने यहां पर क्या-क्या complete कर चुका हूँ, मैंने concept of business communication खतम कर चुका है, अब जो यह जो टॉपिक है, chapter 4 खतम हो चुका है, अभी जो टॉपिक आने वाला है, वो है business correspondence, बहुत easy topics है, लगभग दो से लेके तीन वीडियो में खतम हो जाएगा, सारे, मतलब एक एक चैप्टर, ठीक है, business correspondence थोरा लंबा जा सकता है, उसके बाद थोरा लंबा इने, in essence, two to three videos जा सकता है, most probably, मैं कोशिश करूँगा, दो वीडियो में खतम कर दू, में को ना क्या लगता है, कि यार, जल्दबाजी नहीं करना चाहिए, किसी भी चीज में, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करना चाहिए, अगर एक chapter को time लग रहा है, खतम होने में, time low, आराम से, आराम से time ले आपको पढ़ने के लिए बोला है, सारे topics में cover कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा videos time लग जाता है, ठीक है, और बच्चे, कभी कबार बोलती कि, सर, मैंने तो देखा है, सर, बाकी जो teachers है, बाकी मतलब जो faculties है, जो net पे videos डालते है, हाँ, बहुत सारे videos है, जो की promotional subject के हिसाब स डालते है, only for promoting the lectures and all, लेकिन, सर, मैंने देखा है, सर, मतलब एक video में, दो video में खतम हो जाता है, सर, चैप्टर, तो बेटा, अगर आपको एक दो video में खतम करना है, चैप्टर, तो उनका video देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको depth knowledge चाहिए, ना भई, तो समझ लो कुछ लोचा है, समझ में आ रहा है, तभी समझ लेना कुछ लोचा है, तो एक चीज मैं बताते हो, आपको मतलब बहुत सारे students में को बोल रहे है, इसलिए मैंने बोला, ये topic मैंने उठाया, बस इसी reason के वज़े से, कि बहुत सारे students के रहे सर्च chapters बहुत लंबा हो इसलिए मैंने नहीं डाला, तो मैं उन students को बस यही बताने का कोशिश कर रहा हूं कि भाई देखो, थोड़ा टाइम लगाओ, पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा लंबा जा रहा है, जाने दो, कोई दिक्कत नहीं, depth knowledge तो लेकर आओ, कम से कम, उपर उपर से परक है, और एम यह है कि मतलब में पास नहीं, मतलब with good and high results, high marks, beautiful results, massive output, आपके results में निकलना चाहिए, समझ मेरा, यह मेरा motive है, तो concept of business communication जो है, वो खतम हो चुका है, आज जो है business correspondence में डालने वाला हो, और दो chapter बचेगा, ओके, यह भी लगबक इसी हफते में खतम हो जाएगा, य इसी हफते में आपका business communication खतम होने वाला है, यह जो listening skills है, listening skills, उसके बाद ए comprehensive writing, vocabulary, यह वाला चीज़ चुआ है, यह मतलब एकदम end में करेंगे, हम लोग, एकदम end में, मतलब लग बग एक दो वीडियो समें खतम कर देंगे, सारे चीज़, क्योंकि यह सब अपने को पता है, अपने को सब पता है, ओके, लास्ट में जाके जब पूरा खतम हो जाएगा अपना यह पूरा syllabus, ओके और मेरा तो एम यही है कि पूरा syllabus मैं खतम करा हूँ, बस एक दो वीडियो देके ना छोड़ दू, है की नहीं, आपको भी भरोसा है मेरी उपर कि हाँ जी सर डालेंगे, तो इसी वज़े से मैंने एक जो कहते हैं, हम लोग प्रन लिया है, तो कि सब खतम करके मैं आप लोगों को अच्छे से वीडियो प्रवाइड कर पाऊ, यह लास्ट में देखने वाले, क्योंकि एक दो वीडियो में खतम हो जाएगा, और यह important भी नहीं, अगर मैंने नहीं क करा दूँगा, at the end, उसके बाद हम लोग देख लेते, next जो है अपना legal aptitude, legal aptitude भाई, Indian constitution में इतना प्यार मिला है में को, बहुत मतलब धन्यवाद to all the students, चीक है, बहुत चारे students ने मतलब क्या बताऊ, मैं, बहुत जाधा प्यार मिला Indian constitution में, सब बच्चे बोल रहेती कि सर, एक्स्प्रेनेशन मैंने कभी देखा नहीं, कभी सुना नहीं, और आपसे जो जानने को मिला है, वो में को कहीं से भी नहीं मिला, so I was like very very touched with the comments, over Indian constitution, और में को भी बहुत अच्छा लगा कि मैं in-depth knowledge दे पाऊ आप लोगों को, Indian contract act, law of tort, सब में बहुत प्यार मिला मिला मिला, ठीक है, तो thank you for that, यह सारे जो वीडियोस है मैंने already डाल चुका हूँ, elements of company, secretary, legislation भी डाला है, elements of company law, legal aptitude पूरा खतम हो चुका है, अब लोगों का, legal aptitude जो है, पूरा खतम हो चुका है, समझ में आ रहा है, कोई भी चाप्टर बचा नहीं है, सर बोलेंगे सर वीडियोस का है, बिटा चैनल पर जाकर तो देखो, अच्छा मैं end में एक चीज बताऊंगा, अभी इधर देखो, logical reasoning जो है न, भाई मेरे, यह बिटा logical reasoning है, यह जो है, यह आप, मतलब internet पे न, यह जो topics है, मैं इन topics के बारे में कहा रहा हूँ, 6, 7 and 8 के बारे में कहा रहा हूँ, तीक है, 6, 7 लखा है, कुछ different नहीं है, competitive exams में जो थोड़ा बहुत, जो maths, tricks and all आता है न, वो ही है, यह ही पे, समझ में आ रहा है, और इसका marks weightage भी बहुत जादा heavy नहीं है, तो यह जो वीडियो से आपको net से कर लेना, बहुत जादा easy है, बाकी जितना भी है, मेरा responsibility, अभी देखो, legal reasoning ज भी करा दीजिए, तो ठीक है, मैं यह करा दूँगा, तो five वाला जो chapter है, वो मैं करा दूँगा, कोई दिक्कत नहीं, legal reasoning जो है, वो मैं करा दूँगा, ठीक है, अभी आजाओ current affairs के उपर, current affairs का क्या है, चार chapters है, सिफ चार chapters है current affairs का, लेकिन चार chapters बहुत बढ़ा है भाई मेर जो पर रहे हैं सबको पता है, बहुत डाउट है सब student को current affairs को लेके, current affairs का जो है न, daily updates, वगेरा वगेरा, बहुत कुछ planning है मेरा current affairs को लेके, जब यह थोड़ा, देखो, यह पाच वाला chapter, उसके बाद यह वाला, ठीक है, business communication का थोड़ा chapters, और business environment का थोड़ा chapters, दो chapter, यह सारे खतम कर लूँ, मैं उसके बाद current affairs पर आता हूँ, current affairs का क्या है, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, current affairs का कुछ ऐसा नहीं कि आपको बहुत भयंकर तरीके से समझना है, current affairs is just like general knowledge, okay, you have to learn it as a general knowledge, तो मैं जो अडवाइस करता हूँ हर student को यह अडवाइस करता हूँ कि देख आपको सबसे पहले आपको institute का मैड जो पूरा निगल लेना है, ठीक है, ठीक है, तो current affairs जो है, पूरा जो है, अपने दिमाग में रखना है, PDF वाला, उसके बाद current affairs खतम करने के बाद, तो daily updates है, वगेरा वगेरा, ठीक है, वो आप देख सकते हो, current affairs का, समझ में आ रहा है, हा current affairs को लेके, I am thinking about this, I am working on something, our team CS exam squad का जो team है, वो वर्क कर रहा है, towards current affairs, पहली बात तो यह कि आर जो institute ने current affairs का mad बनाया है, वो लगभख, it's like chapters के हिसाब से उन्होंने दे दिया, कि यह हो रहा है, वो हो रहा है, इनमें से पढ़ना, जो क्या skip करना है, वो हमको पता नहीं है, क्या हम लोग पर सकते है, क्या हम लोग skip कर सकते है, वो हमको पता नहीं है, उसके उपर बहुत जादा है current affairs, right, तो इसको जो proper drafting है, जो हम और अपना जो team है, पूरा लगे हुए है, इसके उपर मैं special announcement करने वालों बहुत जल्द, just stay tuned, okay, current affairs को लेके, और current affairs का जो daily updates वाला वगेरा का चक्कर है न, वो भी हम लोग बहुत जल्द स्टार्ट करने वाले है, अपने channel के उपर, okay, तो अभी लगबग बात यह है कि legal aptitude पूरा खतम हो चुका है, logical reasoning जो है, इसका chapter 5 मैं डाल दूँगा, बाकि तीन chapter आपके responsibility कुछ तो कर लो भई, सब तो मैं करा रहा हूं, कुछ तो कर लो, तो मतलब तीन जो है न, ये तीन chapters यह आपको खुद से करना है, ठीक है, खुद से करना बाकी देखो में को बताओ, कहां पे मैंने रख दिया, economics पूरा खतम कर चुका हूं मैं, business environment भी पूरा खतम हो चुका है, लगबग दो chapter बाकी वो मैं करा दूँगा, ठीक है, business communication भी मैं पूरा करा दूँगा, कोई दिक्कत नहीं, और आपको मैंने क्या बोलना हूं करने के ल अल्रेटी है, net की उपर, so it's better for me to focus on things which you need more support in, right, इनके उपर ज्यादा सपोर्ट चाहिए, तो इनके उपर मैंने video lectures बना के आपको छोड़ देना, एक बात सुनो अच्छे से, मैंने जो सारा जो videos खतम कर चुका हूं, इसका जो playlist है, playlist का जो मैं लिंक है, वो लिंक मैं डिस्क special announcement है, जो मैं कुछ दिन बाद लाओंगा, about the current affairs and all that, तो जिन बच्चों ने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, बेटा चैनल सब्सक्राइब कर लो, हर दिन जो है न, एक नए अपडेट आता है, okay, almost everyday एक नए अपडेट आता है, of chapters, lesson, कैसे पराई करना है, नहीं करन सब्सक्राइब करना है, समझ में आ रहा है, अगर आपको पसंद आया वीडियो तो लाइक and share करिये, please, among all your friends, ठीक है, अपका जो जितने भी friends है, नीडी friends है, उनको share करिये, और बोलिये, कि भाई, जाओ, इंटरनेट पे देखो, YouTube पे देखो, कि सर जो है, वीडियो जाल रह है, CACT का पूरा, अब किस चीज के लिए बैठे हो, किस चीज के लिए रोना होना है, किस चीज का डिप्रेशन, कुछ नहीं, सब कुछ है इंटरनेट पे, आपको बस CS exam squad जाना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेर करना है, बस खतम, बैटके घर पे अराम से न किस चीज करना है, बस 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 चीज करन झाल झाल